हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे zarda pulao। इसे मीठे चावल भी कहते हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होते हैं और बहुत ही ज़्यादा इसमें तामझाम नहीं होता, बिना झंझट के बहुत ही जल्दी एकदम टेस्टी वाला zarda pulao बनाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने चावल को 10 मिनट पहले से भिगो के रख लिया है। ये बहुत महंगा चावल नहीं लिया है मैंने, बासमती वगैरह, ये मैंने पक्का चावल लिया है और इतना एक ही गिलास, छोटी गिलास ही चावल लिया है ये मैंने। अब एक मोटी तली का पैन लेंगे या भिगोना लेंगे, जिसमें भी आप बनाना चाहते हैं। उसमें मैंने जिस गिलास से मैंने चावल को नापा है उस गिलास से मैंने 3 गिलास पानी लिया है। इसमें बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। मैंने इसमें आधा चम्मच फूड कलर लिया है, ऑरेंज कलर। अब इसे अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेंगे पानी में। पानी को जो हमने तैयार किया है इसे हम गैस पर चढ़ाएंगे। और फ्रेंड्स, कलर की कोई ऑप्शनल नहीं है, आप ऑरेंज की जगह येलो ले सकते हैं, ग्रीन ना लें, बाकी तो रेड ले सकते हैं। और जब इसमें एक उबाला आ जाएगा पानी में तो हम इसमें चावल डालेंगे। और जब ये अच्छे से चावल उबलने लग जाएं तो इसमें बीच-बीच में हम चमचा चलाते रहेंगे, चावल को चला लेंगे एक दो बार। आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, पहली बार मेरे चैनल पर आए तो प्लीज़ मुझे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। बेल आइकन को दबाइए जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। देखिए फ्रेंड्स, अब ये चावल पूरी तरह से पक गया है, 70-80% तक मैंने ये पका लिया है। अब हम इसे इसके पानी को निकाल देंगे और चावल को सेपरेट कर लेंगे। अब एक भगोने में मोटी तली का होना चाहिए, उसमें हम घी डालेंगे 1.5 चमचा। इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप जो भी डालना चाहते हैं, मैंने नारियल डाला है, काजू डाला है, थोड़ा सा, थोड़ा बादाम डाला है। आप थोड़ा डालना चाहते हैं, नारियल भी डालना चाहते हैं, जो भी आपके घर में वो डालना चाहते हैं वो डालिए इसमें। और इसे हल्का हल्का सा स्लो फ्लेम पर ही भूनिए। मुझसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा ज़्यादा भुन गया था ये। ड्राई फ्रूट्स हम इसमें से निकाल लेंगे बाद में ऊपर से डालने के लिए चावल में गार्निश करने के लिए। और थोड़ा सा मैंने इसमें तेज पत्ता डाला है और 4 लौंग डाली हैं। अब इसे भून लेंगे और जो हमने चावल उबाला था उस चावल को हम इसमें डालेंगे। और ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स आपके आप ड्राई फ्रूट्स हों तभी आप इस जर्दा चावल को बनाएंगे, आप ड्राई फ्रूट्स के बिना भी बना सकते हैं। अब मैंने इसमें आधा कटोरी चीनी डाली है। ये तब भी चावल बहुत टेस्टी लगता है बिना ड्राई फ्रूट्स के भी, बस घी होना चाहिए। और कलर ज़्यादा महंगा नहीं आता है, 8-9 रुपए की छोटी सी शीशी आती है, वो भी ला सकते हैं। बनाइए, खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। अब हल्के हाथों से हम इसे चलाएंगे, बहुत हल्के हाथों से चलाना है, चावल बिल्कुल भी टूटे नहीं, वैसे टूटेगा नहीं लेकिन फिर भी बच्चों को खिलाकर बनाइए, ये बच्चों को बहुत अच्छा लगता है खाने में। मेरा बेटा तो बहुत शौक से खाता है। अब इसमें मैं डालूंगी एक, एक छोटी कटोरी दूध, और ये दूध बिना पानी का हो तो ज़्यादा अच्छा है। और अब हम इसे हल्का सा चला के मिक्स करके दूध के साथ, और फिर हम इसे 12 या 13 मिनट या 15 मिनट भी हम इसे पकाएंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। और देखिए फ्रेंड्स, बनने के बाद इतनी अच्छी टेस्ट, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, देखते इतना टेस्टी लग रहा है। देखिए बिल्कुल बनके तैयार हो गया। अब हम इसे दस मिनट के लिए फ्रेंड्स रख देंगे ढककर प्लेट को और उसके बाद हम इसे खोलेंगे। अब देखिए चावल का रंग, कलर और ये खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। बस इसके लिए घी की ज़रूरत होती है। अब मैं इसे प्लेट में गार्निश कर लेती हूँ फटाफट से। देखते ही मन कर रहा है कि खाऊं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर। तक आपने अगर मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पूरी देखने के लिए thank you for watching friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इजी सी इजी और टेस्टी और सिंपल रेसिपी लेकर, हेल्दी भी ऐसी ही रेसिपियाँ जो टेस्ट में बेस्ट हो, ऐसी ही रेसिपी लेकर मैं आती हूँ। Bye bye friends.